सो, इस बेसिकली ये यूनिट 12.6 से रिलेटेड है और 12.6 के अंदर आपको क्या मालूम होना चाहिए, 12.6 के अंदर हमें ये कवरेज करने आनी चाहिए। एक मिनट, यस, 12.6 के अंदर के अ सैलरीड पर्सन जिसके मल्टीपल sources ऑफ इनकम हो उसका, सॉरी एक मिनट, ये हाँ, मल्टीपल sources ऑफ इनकम हो, हाँ, अ सैलरीड इंडिविजुअल जिसके मल्टीपल sources ऑफ इनकम हो, हाँ ओके यस, उसका टैक्स चार्जेबल कैसे कैलकुलेट होगा, उसका एडमिटेड इनकम टैक्स किस तरीके से कैलकुलेट होगा और उसकी रिकन्सिलेशन ऑफ असेट्स कैसे होगी। तो इस वीडियो के, इसके अंदर, इस कंपोनेंट के अंदर अभी हम ये देख रहे होंगे कि टैक्स चार्जेबल और एडमिटेड इनकम टैक्स अगर मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम होगा तो क्या होगा। ठीक है, सबसे पहले लेट मी शेयर, अब सैलरीड पर्सन तक हम लिमिट रहेंगे कि सैलरीड पर्सन के पास part time other sources of income भी है तो क्या होगा। अगर बिजनेस इंडिविजुअल्स की बात होगी तो उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, ऑटोमेटिकली बिजनेस वाला पार्ट भी कवर होगा। पहले सैलरीड इंडिविजुअल की डेफिनेशन क्या है, an individual having more than 75% of his total income from salary will be salaried individual. सही है। अब इसका मतलब क्या है, अदरवाइज वो किस में हो जाएगा, बिजनेस इंडिविजुअल्स के तौर पे आएगा या लैंडलॉर्ड की डेफिनेशन में फॉल करेगा। लेकिन मैं लैंडलॉर्ड के बजाय इसको बिजनेस इंडिविजुअल से कंपेयर करूंगा। बिजनेस इंडिविजुअल से कैसे कंपेयर करूंगा, अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे बात करते हैं, पिछली क्लास में हमने, हमने ये देखा हुआ था, पिछली वीडियोस में भी देखा हुआ था कि बिजनेस इंडिविजुअल का अगर आप टैक्स कैलकुलेट करना चाहते हैं कैसे। अब मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि बिजनेस इनकम उसकी एनुअल कितनी है, लेट से 12 लाख है। अगर एनुअल इनकम बिजनेस 12 लाख है, ठीक है, तो इसका मतलब उसको टैक्स कितना कैलकुलेट होगा। एनी आइडिया आप में से आई थिंक कुछ इसका टैक्स बता सकते हैं। यस, टैक्स रेट आपके सामने है, नो, अच्छा यस, 12 लाख बिजनेस इनकम है तो टैक्स कितना होगा सर? 22,000। ओके, गलत, रॉन्ग। परमित कुमार, इसका मतलब आपको आइडिया ही नहीं है। अब देख लेते हैं, मैं बिजनेस इंडिविजुअल्स की बात कर रहा था। बिजनेस इंडिविजुअल्स सर 22,000 कैसे होगा भाई, 12 लाख है, देख लें कितने, एनी आइडिया? ये टैक्स स्लैब आपके सामने मौजूद है, इसका मतलब आपकी कितनी प्रिपरेशन है आपके सामने ही आ रहा है कि आपको कितना आइडिया है। 70,000, ओके, 70,000 प्लस 15%, एक्सीलेंट, ओके ओके गुड। अब ये देख लें आंसर, जिन्होंने आप 22,000 दिया है वो अपने आप को चेक कर लें कि वो क्या चीज़ कोट कर रहे थे। भाई 12 लाख तक 10,000, 6 लाख तक के 10,000 थे और 6 लाख से ऊपर जितने भी हैं, यानी 6 लाख से 12 लाख तक 6 लाख का 10% 60,000, तो 10,000। तो ये देख लें 12 लाख एक रुपये की बात कर रहे हैं तो 12 लाख तक तो 70,000, एक रुपये ज़ीरो रुपये है तो 15% टैक्स आपका बना 70,000। ये बिजनेस इंडिविजुअल्स की इनकम है। अच्छा, अब मैं थोड़ी देर के लिए वापस आ जाता हूँ salaried individual. What if salary income उसकी कितनी है? बारह लाख है। अगर किसी इंडिविजुअल की सैलरी इनकम बारह लाख है तो उस पर टैक्स कितना लगेगा? चेक करें, ये रहा टैक्स स्लैब आपके सामने। अब सैलरी की पूछ रहा हूँ, तीस हज़ार, हाँ पंद्रह परसेंट नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि कुछ भी रुपए नहीं है। एक्सेलेंट उज़ैर सनिया तीस हज़ार, ओके। इसका मतलब ये मेजोरिटी आंसर्स ये दे रहे हैं, इसका मतलब सैलरी इनकम तीस हज़ार नज़र आई और ये कितनी नज़र आई? बारह हज़ार नज़र आई, ठीक है। अच्छा, टैक्स, इस एनुअल टैक्स इतना बना। अच्छा, अब मैं थोड़ी सी चीज़, सर कुछ गड़बड़ नज़र आ रही है, इसका मतलब अगर हम बिजनेस करेंगे तो गवर्नमेंट को ज़्यादा टैक्स देना होगा और सैलरी पे होंगे तो गवर्नमेंट को कम टैक्स देना होगा। यस, यहाँ तक तो बात ठीक है। अच्छा, फिर मैं आ जाता हूँ रेंट। What if अगर रेंट आपको बारह लाख सिर्फ और सिर्फ रेंट आ रहा है, यानी महीना एक लाख का रेंट इनकम आ रही है, पूरी की पूरी रेंट इनकम आ रही है, और वो भी कितनी आ रही है? एनुअल बारह लाख। तो अब आपका टैक्स कितना होगा? ये टैक्स आपने, सर आपने ये तो नहीं करवाया था, भाई अभी बता देता हूँ सर, बारह लाख तो इसमें है ही नहीं भाई। ये देखें दस लाख तक कितनी रकम बनती है, दस लाख तक बीस हज़ार प्लस टेन परसेंट, सॉरी नहीं, दस लाख से बारह लाख तक साठ हज़ार। अच्छा बारह लाख, ये साठ हज़ार तो आएगा ही आएगा, साठ हज़ार तो आएगा ही आएगा, प्लस पंद्रह परसेंट ऑफ एक्सीडिंग दस लाख, दस लाख से एक्सीडिंग कितने बनते हैं सर? दो लाख बनते हैं, और दो लाख का पंद्रह परसेंट कितना बनेगा सर? दो लाख का पंद्रह परसेंट तीस हज़ार बनेगा। इसका मतलब रेंट इनकम पर आपका टोटल टैक्स कितना बना? नब्बे हज़ार बना, ठीक है। मैंने ये चीज़ इतनी डिटेल में नहीं बताई थी, लेकिन I hope अब टैक्स स्लैब से कैलकुलेट करना आ गया। यानी अब पर्सन जिसको सिर्फ बिजनेस के तौर पे इनकम हो रही है बारह लाख की, तो उसको टैक्स देना है सत्तर हज़ार। जिसको सैलरी के तौर पे इनकम हो रही है तो उसको टैक्स कितना देना है? तीस हज़ार। और उसको रेंट इनकम ओनली, ये ओनली ओनली केसेस है, तो इसका मतलब उसको टैक्स कितना देना है? नब्बे हज़ार। और I hope इस नब्बे हज़ार की बात का आइडिया हो गया कैलकुलेशन के लिहाज से। एक्सेलेंट, ठीक है, जिनको कैलकुलेशन करने आती है। तो अब हम आ जाते हैं मेन टेक्निकल इशू पर जो मुझे अभी यहाँ पे डिस्कस करना है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब मैं एक चीज़ कर रहा हूँ, मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिकल पोर्टल के तौर पे बताऊँगा, ठीक है। और वो पोर्टल की सिचुएशन क्या कर रहा हूँ, केस ए लिख रहा हूँ जिसके अंदर अ पर्सन जिसकी सैलरी इनकम मैं लिख रहा हूँ लेट से आठ, हाँ दस लाख, सैलरी के तौर पे उसको दस लाख मिले, ठीक है, और उसको बिजनेस के तौर पे कितनी रकम मिल रही है? दो लाख। ये केस ए की बात कर रहे हैं, ठीक है। और केस बी की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे इस पे रकम, केस बी में उसको सैलरी के तौर पे कितने मिल रहे हैं? आठ लाख, और बिजनेस के तौर पे कितने मिल रहे हैं? चार लाख। यानी यहाँ पर भी टोटल इनकम बारह लाख है, और यहाँ पर भी टोटल इनकम बारह लाख है, यहाँ भी टोटल इनकम बारह लाख है, यहाँ भी टोटल इनकम बारह लाख है। दोनों केसेस आपके सामने मौजूद हैं, ठीक है। तो एनी आइडिया कि क्या बनेगी income? Sir this rent tax was use from के, यस कैस्ट नहीं, ये यूज कराची टैक्स बार एसोसिएशन वाली स्लाइड से, यस ठीक है। मोहम्मद अहमद एक्सीलेंट, एडजस्टेबल की बात मालूम नहीं आपकी, क्यों लिखे, सवाल लिखें तो बेहतर है। Gul Ahmed you were right. Okay, so अभी मुझे कंप्लीट करने दें ये कंपोनेंट, फिर इसके बाद आते हैं। तो इस सिचुएशन को हम वेरीफाई कर लेते हैं, आपके जहन में जो भी होगा, लेकिन let's go toward the F B R website और इसमें इनकम टैक्स पोर्टल में मैं डायरेक्टली आपके सामने एक लॉगिन करके बता देता हूँ। और I think ये लॉगिन, हाँ ठीक है, मैंने अपने तौर पे रखा हुआ था, ये डिक्लेरेशन मौजूद है और इस डिक्लेरेशन के अंदर हम कैलकुलेशन देख लेते हैं कि क्या हो रहा है, ठीक है। अच्छा, हम सर आपने ये जो चीज़ें बताई तेज़ी से अगर हम अपने तौर पे करना चाहें, मैंने सैलरी बारह लाख लिखी थी, ठीक है, सैलरी बारह लाख लिखी थी, इसको सेव किया, इसको कैलकुलेट किया और अगर मैं कंप्यूटेशंस में जाता हूँ और देख लें तीस हज़ार सैलरी के तौर पे तीस हज़ार आ रहे हैं। नहीं सर, फिर आपने सैलरी को हटा दिया था और फिर इसके बाद आप कहाँ पे चले गए थे, प्रॉपर्टी पे गए थे और प्रॉपर्टी में अगर बारह लाख हों और मैं इसको सेव करके कैलकुलेट करता हूँ और कंप्यूटेशंस करता हूँ तो सर से, अ, कितने नज़र आए देख ले। रेंट में नब्बे हज़ार अभी कैलकुलेट किया था, ये रेंट में नब्बे हज़ार नज़र आ रहा है। नहीं सर, रेंट में भी ना जाएं और हम आ जाएं बिज़नेस के ऊपर। बिज़नेस भी आपने किया था और बिज़नेस में अभी आसानी के लिए फ़ी या सर्विस के तौर पे ये करते हैं, इसको सेव किया और कैलकुलेट किया और हम कंप्यूटेशंस में गए, ये सत्तर हज़ार नज़र आ रहा है। ओके, I hope ये बात समझ में आ रही है। तीनों को चीज़ों को मैंने रिपीट किया, अभी जो स्लाइड्स में हमने देखा था वही वाली बात नज़र आई कि रेंट पे नाइन्टी थाउजेंड, सैलरी पे थर्टी थाउजेंड और बिजनेस पे सेवेंटी थाउजेंड। तो ये तीनों हमने अभी के अभी इसी केस के अंदर प्रैक्टिकली इंक्लूड करके देखा, ठीक है। ये देख लें, बिजनेस सेवेंटी थाउजेंड था, ठीक है, सैलरी पे नाइन्टी थाउजेंड आया था वो भी देख लिया था, और बिजनेस, बिजनेस पे सेवेंटी थाउजेंड, प्रॉपर्टी पे नाइन्टी थाउजेंड और सैलरी पे थर्टी थाउजेंड आया था, ठीक है। अच्छा, अब मैं केस अपने केस की तरफ आता हूँ। हमारा केस क्या केस था, केस ए, सर सैलरी दस लाख और बिजनेस दो लाख, तो देखें क्या हो रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं सैलरी दस लाख लिखूं और बिजनेस में दो लाख लिखूं और सेव करके कैलकुलेट करता हूं तो मेरा टैक्स, ओके सॉरी, सैलरी पे भी दस लाख सेव नहीं हुआ था, एक ज़ीरो, यस सेव। और अब मैं कैलकुलेट करता हूँ और अगर हम कंप्यूटेशंस पे जाके तो देखें टैक्स कितना आया, तीस हज़ार आया नहीं आया, ठीक है। ये इसका मतलब ये टोटल इनकम है, ठीक है, और इस पे टैक्स इस केस में कितना देना पड़ा, तीस हज़ार, ठीक है। अच्छा अब इस केस के देखें, इसमें भी बारह लाख है, इसमें क्या हो रहा है, इसमें अगर हम क्या कर रहे हैं सर, सैलरी आपने कर दी थी आठ लाख, ठीक है, और सर बिजनेस रेवेन्यू आपने कर दिया था, कितना कर दिया था सर, चार लाख। और अब अगर मैं इसको सेव करता हूँ और सैलरी को भी सेव करता हूँ और अब मैं कैलकुलेट करता हूँ और अब मैं कंप्यूटेशंस पे जाता हूँ, ओके ये चार लाख है इनकम फ्रॉम बिजनेस, इसको रिवाइज करना था, सेव नहीं हुआ, इसको मैंने दो लाख करना था। और सेव करते हैं और कैलकुलेट करते हैं, कंप्यूटेशंस पे जाते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे टैक्स कितना आ गया, कैलकुलेट, एक मिनट मैं कुछ भूल रहा हूँ, ओके केस वन हम कर चुके हैं, सॉरी यस केस वन हम कर चुके हैं, इस पे टैक्स तीस हज़ार आता है, तो ये कंप्यूटेशन में हमें तीस हज़ार नज़र आ रहा है। अब मुझे क्या करना है सर, सैलरी आपको आठ लाख करनी है, ओके पोर्टल पे गड़बड़ नहीं है, मैं सेव नहीं कर रहा, आठ सैलरी को मैंने आठ लाख सेव किया, ठीक है, और बिज़नेस को मैं कितना कर रहा हूँ, बिज़नेस को मैं चार लाख कर रहा हूँ और ये सेव कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ, कंप्यूटेशंस पे जा रहा हूँ, तो अब मेरी टैक्स कितना आ गया सर, टैक्स कितना आ गया, सत्तर हज़ार, ठीक है। अच्छा ये दिखाने का मकसद क्या था, अब इस पर पर्पस पर आते हैं कि पर्पस क्या है। देखें केस ए के अंदर गवर्नमेंट ने सैलरी के तौर पे ट्रीट किया, जबकि केस बी के अंदर गवर्नमेंट ने बिजनेस के तौर पे ट्रीट किया, क्योंकि अभी के अभी हमने क्या देखा हुआ था कि भाई सैलरी पे बारह लाख की सिर्फ सैलरी है तो टैक्स कितना है, तीस हज़ार, और अगर बारह लाख की बिजनेस इनकम है तो टैक्स कितना है, सत्तर हज़ार। एग्री करते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब रेंट को अभी इंक्लूड नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब केस है सैलरीड के तौर पे इसमें, यानी आपकी सैलरी दस लाख है और बिजनेस पे दो लाख मिल रहे हैं, यहाँ पे सैलरी आठ लाख है और बिजनेस पे चार लाख मिल रहे हैं। तो अब हम आ जाते हैं, अगर मैं टोटल इनकम इसको हंड्रेड परसेंट कहूँ तो इस हंड्रेड परसेंट में से एटी थ्री परसेंट मेरी सैलरी है और बिजनेस कितनी है, सिक्सटीन पॉइंट सिक्स परसेंट है, जबकि केस बी के अंदर मेरे पास sixty six point six percent मेरी सैलरी है और थर्टी थ्री पॉइंट थ्री परसेंट मेरी क्या है, बिजनेस इनकम के तौर पे। तो इसका मतलब केस ए वन में हमारी income as a salary treat हो रही है, केस बी में हमारी income as a businessman treat हो रही है, ठीक है। तो बेसिकली थ्योरी क्या, अब इस थ्योरी पे आ जाते हैं। इस अन इंडिविजुअल जिसकी टोटल इनकम का 75% से ज़्यादा अगर सैलरी से आ रहा होगा तभी हम सैलरी वाले स्लैब मिलेंगे, वरना सैलरी वाले स्लैब नहीं मिलेंगे। I hope ये वाली बात आपको समझ में आ गई होगी। अब इससे रिलेटेड मैं सवाल लेता हूँ और इस वीडियो को ये आपसे शेयर कर दूंगा। इस, इसमें हमने क्या देखा कि कब मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम में किस तरीके से करना है, ठीक है, हम कर लेते हैं। नाउ हमने केस वन में क्या डिस्कस किया, केस ए के अंदर हमने ये केस डिस्कस किया।
ये लेकिन कल को दो बजे
अब मैं एक, एक केस सी ले रहा हूँ, सर केस सी भी आ रहे हैं। अब मैं क्या कर रहा हूँ भाई, सैलरी हमारी कितनी है, let's say मैं सैलरी के तौर पे बात कर रहा हूँ, सैलरी हमारी है दस लाख,
शायद मैं रील्स बनाने ऊपर आऊँगा, रील्स मैंने नीचे एक महीने से पड़े हुए हैं वो। और जो निज़ाम खराब है, ये डर लग रहा है।
बिजनेस हमारा है सर दो लाख, बिजनेस इनकम दो लाख है, मैं रेंट भी डाल रहा हूँ, ठीक है। रेंट इनकम मैं कह रहा हूँ भाई महीना पंद्रह हज़ार, एक लाख अस्सी हज़ार, ठीक।
हम्म हम्म हम्म।
ये तो इसका मतलब तेरह लाख अस्सी हज़ार है इस केस में, ये मेरी टोटल इनकम हो गई, ठीक है, तेरह लाख अस्सी हज़ार।
यार मैं क्या कह रहा हूँ,
तो अब देखें क्या हो रहा है, अब हम इसी फार्मूले से करते हैं।
कर रहा हूँ।
अब मैनुअली भी करने आना चाहिए, लेकिन हम इसको सॉफ्टवेयर से हेल्प लेते हुए देख लेते हैं कि इसी में मैं क्या कर रहा हूँ।
हाँ ये मतलब
सर इसी के अंदर हम कर देते हैं, हमारे पास बिजनेस कितना था सर, ये चार लाख था ना, इसको आप वापस दो लाख कर दें क्योंकि अभी आपने दो लाख वाले केस बता रहे हैं।
हाँ ये कि भाई टेन के चेक कर लिया
फिर मैं चार लाख वाले केस की तरफ भी आ जाऊंगा, कैलकुलेट, ठीक है।
फिर सही है।
सैलरी सर दस लाख बोली थी, दस लाख कर देते हैं,
ठीक है, मैं जा रहा हूँ।
सेव, सैलरी दस लाख कर दी, ठीक है।
ठीक है, मैं जा रहा हूँ।
इसका मतलब अगर मैं कैलकुलेट करूंगा तो सर तीस हज़ार आना चाहिए, भाई मैं ये देख लें तीस हज़ार आ रहा है। देखें क्या लिखा हुआ है फाइनल फॉर्म के अंदर कंप्यूटेशन में, इनकम फ्रॉम सैलरी दस लाख है, इनकम फ्रॉम बिजनेस ये है। लेकिन ये अब एक चीज़ हो रही है, प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी पे क्लिक किया और मैं यहाँ पे रेंट पे लिख रहा हूँ एक लाख अस्सी हज़ार साल के, ठीक है। अब इस पे मैं सेव करता हूँ और जैसे ही कैलकुलेट करूँगा ना तो एक नई चीज़ आपके सामने आई। टोटल इनकम, जब सैलरीड में क्या था, सैलरीड में जो टोटल इनकम थी वो कहाँ पर आई थी, अमाउंट एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स में कुछ भी नहीं आया, लेकिन amount to normal tax, normal tax में दस लाख आया और बिजनेस में भी नॉर्मल टैक्स में बा-, दो लाख आया, ठीक है। कंप्यूटेशंस में आप देख सकते हैं तो नॉर्मल टैक्स में दस लाख और नॉर्मल टैक्स में दो लाख, लेकिन इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी जो रेंट है ना एक लाख अस्सी हज़ार, वो कहाँ पर आ गया, अमाउंट एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स या सब्जेक्ट टू फिक्स या फाइनल टैक्स, या टैक्स फिक्स या फाइनल टैक्स एक लाख अस्सी हज़ार। अगेन इस इनकम पे भी हमें नॉर्मल टैक्स कितना देना पड़ रहा है सर, तीस हज़ार ही देना पड़ रहा है, ठीक है। अच्छा मैं अभी विथहोल्डिंग टैक्स की थ्योरी पिछली क्लास में बता चुका हूँ, वो इसमें मर्ज नहीं कर रहा, वो भी इसमें इंक्लूड हो सकती है। अभी हम इसको सेपरेटली डिस्कस कर रहे हैं।
तो इसका मतलब कोई टैक्स चेंज नहीं हुआ। इसका मतलब ये हुआ कि इस केस में भी हमें टैक्स कितना देना है, तीस हज़ार देना है, ठीक है। अच्छा, अब मैं थोड़ी सी सिचुएशन चेंज करता हूँ। केस डी, रेंट इनकम को एक लाख अस्सी हज़ार से बढ़ाकर मैं ढाई लाख कर रहा हूँ, ठीक है। रेंट इनकम को एक लाख अस्सी हज़ार से ढाई लाख कर रहा हूँ, यानी बाकी सब सेम रख रहा हूँ, ये दो लाख ही रख रहा हूँ और ये दस लाख ही रख रहा हूँ। तो सर टोटल इनकम हमारी हो गई चौदह लाख पचास हज़ार। अब टैक्स कितना आता है ये देख लें। तो इसके लिए मैं गया रेंट फ्रॉम प्रॉपर्टी पे और इसको एक लाख अस्सी हज़ार को ढाई कर दिया, सेव किया और कैलकुलेट किया। तो अब देखें यहाँ पर आने के बाद अब मैं कंप्यूटेशंस पे जाता हूँ तो कुछ चेंजेस नज़र आए। यस सर I. अब total income tax, normal income tax कितना बन गया, तीस हज़ार, और टैक्स चार्जेबल कितना बन गया, टैक्स चार्जेबल आपका बन गया बत्तीस हज़ार दो सौ, यानी फाइनल फिक्स मिनिमम एवरेज या रिड्यूस इनकम टैक्स दो हज़ार पाँच सौ नज़र आ रहा है। तो ये क्या है, अब इसके लिए मैं आपको रेफ़र करूँगा पिछली स्लाइड पे रेंट इनकम वाले स्लैब पर। रेंट इनकम में देखें, अगर रेंट इनकम में अगर पेन चेंज कर देता हूँ फॉर क्लेरिफिकेशन कि अगर ढाई लाख इनकम है तो ढाई लाख किस में फॉल करेगा सर, ढाई लाख इसमें फॉल करेगा, दो लाख और छः लाख। और ये क्या कह रहा है कि दो लाख तक कुछ भी नहीं है, लेकिन दो लाख से ऊपर जितना भी होगा उसका पाँच परसेंट। तो दो लाख से ऊपर कितने हैं सर, पचास हज़ार है। पचास हज़ार का पाँच परसेंट निकालते हैं सर, पच्चीस सौ आता है। तो इसका मतलब पच्चीस सौ इस पर टैक्स देना है। तो आप पर्सन जिसको रेंट के तौर पे ढाई लाख आ रहे हों तो उसका इनकम टैक्स कितना बनेगा, पच्चीस सौ बनेगा। या यही वाली बात, यानी नॉर्मल इनकम टैक्स उसका नॉर्मल कितना बना था, नॉर्मल तीस हज़ार, और इसमें फिक्स वाला जो टैक्स था वो कितना था, दो हज़ार पच्चीस सौ। इसका मतलब टोटल टैक्स इसका एडमिटेड इनकम टैक्स बत्तीस हज़ार पाँच सौ वाली फिगर बनी, और यही फिगर हमारे पास यहाँ पे नज़र आ रही है। टोटल आप देख सकते हैं टैक्स चार्जेबल बत्तीस हज़ार पाँच सौ के तौर पे आ रहा है, नॉर्मल तीस हज़ार है, और फिक्स इनकम टैक्स कितना आ रहा है, बत्तीस सौ। ठीक है। सो सर उमर अमीन सर सैलरी बेस होगा, गुड ओके, सारी सैलरी बेस होगा। यस, ये वेबसाइट ओपन करने के लिए रजिस्ट्रेशन करनी ज़रूरी है। Of course of course registration करनी ज़रूरी है कंप्यूटेशंस के लिए, लेकिन आपको मैनुअली भी कैलकुलेट करने आना चाहिए। ये आप अपना खुद का पोर्टल अपने आप को रजिस्टर्ड करवा लें तो आप अपना पोर्टल ओपन कर सकते हैं। रिटर्न फाइल करते कैसे करते हैं उसके लिए टैक्स प्रोजेक्ट को थोड़ा फोकस करना होगा। ठीक है, ये एक्चुअल सबमिशन के तौर पे आ रही है, ये आप मैनुअल करने आना चाहिए। ये सॉफ्टवेयर डायरेक्ट कैलकुलेट कर सकता है, आपको एक्सेल अच्छी चीज़ आती, आती है तो ये भी कर सकते हैं। तो I hope कि इस आ, अभी लाइक मुझे लेट मी इसको कंप्लीट कर लेने दे। अच्छा, अब अगर मैं क्या कर रहा हूँ, एक छोटी सी चेंजेस लेकर आ रहा हूँ। वो छोटी सी चेंजेस क्या हैं, सर इसको मैं आठ लाख कर रहा हूँ ई में, इसको चार लाख कर रहा हूँ और इसको वही ढाई लाख रख रहा हूँ, यानी है तो वही चौदह लाख पचास हज़ार, लेकिन अब इस पे टैक्स कितना बनेगा? सर कोई एनी आइडिया आप में से कोई शेयर करना चाहेगा? लेकिन हम वैल्यूज फीड कर देते हैं कि सर सैलरी आप बोल रहे हैं आठ लाख। अच्छा, सैलरी आठ लाख से पहले एक और चीज़ बता दूं, अगर मैं इसको बिल्कुल सेव कर दूं, सैलरी उड़ा दूं और आ, रेंट रहने दूं और इसको भी उड़ा दूं, इसका मतलब अ पर्सन जिसको सिर्फ और सिर्फ रेंट के तौर पे इनकम आ रही है कितनी, ढाई लाख, तो भी अगर हम कंप्यूटेशंस में जाते हैं ना तो इसका मतलब उसकी सैलरी भी नहीं है, उसका बिजनेस नहीं है। एक अ पर्सन जिसको ढाई लाख रेंट आ रहा है ना, उसको पच्चीस सौ रेंट तो देना ही पड़ेगा। इसका मतलब अगर कोई बंदा जिसका रेंट के तौर पे तीन लाख रुपए मिल रहे हैं, ठीक है, तो उसका टैक्स कितना बनेगा? उसका फिक्स टैक्स बनेगा दे रहा पाँच हज़ार। क्यों? क्योंकि हमने अभी स्लैब में डिस्कस किया, सर स्लैब में क्या डिस्कस किया कि दो लाख से ऊपर जितना भी होगा उसका पाँच परसेंट, तो दो लाख से ऊपर पाँच परसेंट, तो तीन लाख का मतलब ये हुआ एक लाख एडिशनल है, तो एक लाख का पाँच परसेंट पाँच हज़ार, तो फाइव थाउजेंड उसको फिक्स टैक्स पे करना होगा। तो अब अगर यही वाली बात मैं रिवाइज कर दूं कि हम जो नया केस था उस केस पे बात करें, ढाई लाख ये सेव किया, सैलरी आठ लाख इसको सेव किया, और बिजनेस चार लाख इसको सेव किया, ठीक है। और अब अगर मैं डायरेक्टली कैलकुलेट करूंगा तो देखें अब कितना नज़र आ रहा है, सत्तर हज़ार नॉर्मल टैक्स और बहत्तर हज़ार पाँच सौ। तो इसका मतलब ये हुआ इस केस में, किस केस में ये, यानी नॉर्मल टैक्स सेवेंटी थाउजेंड रहा और फिक्स वही दो हज़ार पाँच सौ यानी सेवेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। इसका मतलब रेंट फिक्स टैक्सेशन में आता है, ठीक है, फिक्स टैक्स में आता है, जबकि बाकी ये चीज़ें नॉर्मल टैक्स में आता है। यानी दोनों इनकम टैक्स हैं, लेकिन इनकम टैक्स में एक वर्ड था ना एडजस्टेबल और नॉन एडजस्टेबल या फिक्स या फाइनल, तो वो थ्योरी इनडायरेक्टली आप यहाँ से लिंक कर सकते हैं। सो अ पर्सन हैविंग, यानी इस केस में हमने अभी एक क्या चीज़ डिस्कस की कि अन इंडिविजुअल के टैक्स चार्जेबल और एडमिटेड इनकम टैक्स के अंदर मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम होंगे, तो कब सैलरीड होगा और कब बिजनेस के तौर पर ट्रीट होगा, वो उसके लिए इससे न्यूमेरिकल देखें, ठीक है। अच्छा, इसी में मैं एक और चीज़ डिस्कस कर लेता हूँ। अब इसमें आ जाती है सिचुएशन के Reconciliation. Reconciliation आपको आनी चाहिए और Reconciliation ऑफ असेट्स कैसे होगी। Reconciliation ऑफ असेट्स के अंदर कुछ भी नहीं करना। एक पर्सन कह रहा है ओपनिंग एसेट्स, मैं कह रहा हूँ कि ओपनिंग एसेट्स उसके पास कुछ होंगे और एंडिंग एसेट्स कुछ ना कुछ होंगे, ठीक है। एग्जाम्पल, एक न्यूमेरिकल एग्जाम्पल डिस्कस कर लेते हैं, फिर उसके और हम आगे देख लेंगे। ओपनिंग एसेट्स उसके पास मिसाल के तौर पे लेट से एक बंदा कहता है मेरे पास पंद्रह लाख के हैं, और उसके एंडिंग एसेट्स कितने को हो गए? अठारह लाख। इसका मतलब उसके एसेट्स में इंक्रीज कितना आया? इंक्रीज इन एसेट्स देखा जाए तो तीन लाख का इंक्रीज आया है। तो उसके रिकन्सिलेशन में इनकम एंड एक्सपेंडिचर का डिफरेंस भी कितना होना चाहिए? तीन लाख होना चाहिए। अब अगर वो कह रहा है कि भाई मेरी इनकम बारह लाख है, ठीक है, तो इसका मतलब उसके एक्सपेंसेस कितने होंगे? नौ लाख एक्सपेंसेस होंगे, तो ये तीन लाख मैच होना चाहिए। अब यही बात मैं यहाँ पर आपको फॉर्म के ज़रिए बता देता हूँ। ये जो फॉर्म के अंदर वेल्थ स्टेटमेंट है, इन सबको हटा दें, ठीक है, इन सबको अगर हम हटा दें, अच्छा इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं इसके अंदर, और ये मैंने सेव कर दिया। वेल्थ वेल्थ स्टेटमेंट देखें, इस वेल्थ स्टेटमेंट का रिकंसिलेशन ऑफ असेट्स अगर आप देखें इनके प्रीवियस असेट्स कितने हैं, प्रीवियस असेट्स हैं इक्कीस लाख पैंतालीस हज़ार, ठीक है, एक न्यूमेरिकल एग्जाम्पल के तौर पे बात कर देता हूँ, ठीक है, यानी okay let me add slide here, ठीक है, एक स्लाइड ऐड कर दूँ और फिर इसके बाद मैं एक साथ क्वेरी देख ले लूँगा, ठीक है। Now opening assets इनके कितने हैं सर? ओपनिंग एसेट्स इनके हैं इक्कीस लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ बाईस। ये इनके पिछले साल के जो रिटर्न होंगे उसकी बेसिस पे आ रहा होगा, इक्कीस लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ बाईस, ऐसा ही है, यस, ठीक है। अच्छा, अब इनके एंडिंग एसेट्स कितने होने चाहिए ये हमें नहीं मालूम, ठीक है, लेकिन अगर, अच्छा इसको मैं लिंक कर देता हूँ, यस, इनकी सैलरी के तौर पे इनको बिजनेस भी उड़ा दूँ क्योंकि एक्चुअल बिजनेस केस नहीं है। Let's assume अगर ये कहती हैं कि भाई इनके पास टोटल सैलरी कितनी मिली है, आठ लाख, ठीक है, तो रिकन्सिलेशन ऑफ असेट्स में जाते हैं, ठीक है, तो रिकन्सिलेशन ऑफ एसेट्स में आपको ये फॉर्म खुद से फिल करना होगा, ठीक है, खुद से क्या फिल करना होगा, खुद से फिल किया तो क्या नज़र आ रहा है भाई, income subject to normal tax कितनी आ रही है, आठ लाख आ रही है, ये आठ लाख में लिखा, ठीक है, तो और ये कह रही हैं कि इनके एक्सपेंसेस कितने हैं, इनके एक्सपेंसेस देखा जाए तो लेट्स से इनके एक्सपेंसेस साढ़े सात लाख है, ये टोटल एक्सपेंसेस मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। ये मैं चीज़ मैं आपको टैक्स प्रोजेक्ट में भी ब्रीफ की हुई थी उसकी वीडियोस में, थर्टीन सेशन में ये ऑलरेडी मौजूद है उसकी प्रोवाइडेड वीडियो में। तो अब अगर मैं रिकन्सिलेशन में जाता हूँ तो देखें क्या नज़र आ रहा है, ये नज़र आ रहा है कि इनके एसेट्स कितने हैं, इनफ्लो आठ लाख था। अच्छा, इसको पहले स्लाइड्स पे डिस्कस कर लूँ। इनकी इनकम कितनी हमने दिखाई सर, इनकम दिखाई आठ लाख, और एक्सपेंसेस कितने दिखाए सर? एक्सपेंसेस दिखाए साढ़े सात लाख। तो इसका मतलब उनकी वर्थ में इंक्रीज़ कितना आया, इनके एसेट्स में इंक्रीज़ पचास हज़ार आया, तो एंडिंग एसेट्स ऑटोमेटिकली इनके पास इक्कीस लाख पिचानवे हज़ार दो सौ बयासी होने चाहिए। लेकिन प्रैक्टिकली होता क्या है, प्रैक्टिकली एक्सपेंसेस का कोई रिकॉर्ड नहीं रख रहा होता। अच्छा, ये मैं बाद में डिस्कस कर लेता हूँ। हम वैल्यू फीड, हमें क्या करना चाहिए, सिंपली इनके पास जो भी एसेट्स होंगे, इनके पर्सनल एसेट्स की जो डिटेल है, उस पर्सनल एसेट्स की डिटेल के अंदर इनके पास कैश ज़्यादा होना चाहिए। तो इस पचास हज़ार को मैंने इंक्रीज़ कर दिया, कितने से इंक्रीज़ कर दिया, एक लाख से। जिन्होंने पहले से टैक्स प्रोजेक्ट पे काम किया होगा उन्हें इन सब चीज़ों का आइडिया है। अब अगर ये मैं करता हूँ तो रिकन्सलेशन आपके सामने नज़र आ रही है ऑटोमेटिकली। देखें फॉर्म ने खुद ब खुद कैलकुलेट किया कि इनके एंडिंग असेट्स इक्कीस लाख पचानवे हज़ार है, ओपनिंग असेट्स जितने थे तो इनके एसेट्स में इजाफा कितना हुआ पचास हज़ार से, इनकम इतनी है। तो ये फॉर्म फिल करना अपनी जगह, लेकिन आपको रिकन्सलेशन आनी चाहिए कि इंक्रीज पचास हज़ार हो रहा है और ये शो कर रहा होता है कि आपके एसेट्स की वर्थ क्या है, ठीक है। लेकिन प्रैक्टिकली क्या होता है, आपके पास ओपनिंग एसेट्स का डेटा होता है और एंडिंग एसेट्स का डेटा होता है, ठीक है। ओपनिंग एसेट्स से मुराद क्या है, जुलाई वन की डेट के सारे बैलेंसेस, बैंक स्टेटमेंट, आपकी शेयर्स के इन्वेस्टमेंट, आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन और जून थर्टी के बैलेंसेस आपके पास होते हैं और आपके पास इनकम का डेटा होता है, ठीक है। इसका मतलब ये तीनों गिवन है और आपको एक्सपेंस अपने तौर पे इनपुट करने के बाद एडजस्टमेंट करनी होती है। तो ये कैलकुलेशंस आपको आनी चाहिए, Reconciliation ऑफ असेट्स, किसी भी एसेट्स की मल्टीपल, यानी अगर आपको कोई भी केस न्यूमेरिकल आता है तो उसमें tax chargeable, admitted income tax, multiple source of income का आइडिया होना चाहिए और उसकी Reconciliation ऑफ असेट्स का आइडिया होना चाहिए। तो ये दो चीज़ें हैं कि जो आपको कैलकुलेट करने न्यूमेरिकल के लिए आनी चाहिए और ये एक मल्टीपल सोर्स में मुझे सिर्फ इतना ही डिस्कस करना था।